जय हिंद साथियों साथियों आज हम लेकर आए हैं आप लोग के लिए एक इम्पोर्टेंट अपडेट। दोस्तों ये देखिए, ये है सेल राउरकेला इस्पात संयंत्र, यानी कि rourkela steel plant का जो है यहाँ पे ये सैलरी स्लिप है, इसको पे स्लिप कहते हैं। दोस्तों उसी का हम यहाँ पे जो है लेकर आए हैं। दोस्तों ये पोस्ट देख सकते हैं, ऑपरेटर कम टेक्नीशियन के लिए जो है कितना सैलरी मिलता है और कितना इसमें कटौती होती है और ओवरऑल कितना मिलता है, इसी के बारे में हम दोस्तों इसमें हम बात करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सेल rourkela plant का यहाँ पे दिया गया है, देख सकते हैं पे स्लिप फॉर नवंबर 2022 इन दिसंबर, यानी कि एक मंथ का जो है नवंबर मंथ का जो है यहाँ पे दिया गया है। आप देख सकते हैं दोस्तों ग्रेड, ग्रेड एस थ्री का है और ऑपरेटर कम टेक्नीशियन के लिए है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों। अगर इसमें हम बात करते हैं तो ई पी एस नंबर भी यहाँ पे मेंशन किया गया है और यू ए एन नंबर भी मेंशन किया गया है, पेन नंबर भी मेंशन किया गया है और बैंक अकाउंट डिटेल्स भी मेंशन किया गया है। दोस्तों ये बात तो मेंशन किया गया है, लेकिन दोस्तों मैं, मैंने इस डिटेल्स को हाइड किया हुआ है, क्योंकि क-, जो है जो हमको भेजे हैं वो बताए कि इसमें जो है ये डिटेल्स सारी यहाँ पे प्रदर्शित नहीं किया जाना चाहिए। तो दोस्तों ये चीज़ मैं आपको नहीं बता, बता रहा हूँ, मैं सीधा यहाँ पे बात करता हूँ। ये देख सकते हैं R S P rourkela steel plant का पे स्लिप देख सकते हैं, लोकेशन उपस्थिति भी यहाँ पे दिया गया है, बाकाई छुट्टी भी यहाँ पे मेंशन है, ठीक है। और उसके बाद टैक्स भी यहाँ पे मेंशन किया गया है, ग्रॉस भी कटौती मेंशन किया है और कुल वेतन भी मेंशन किया गया है। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो कुल वेतन का, तो कुल वेत-, कुल वेतन इनको जो मिला है एक मंथ का चालीस हज़ार एक सौ चौदह रुपया मिला है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों हम इसमें बात करते हैं कि आपको जो है यहाँ पे पेमेंट्स किसके किसके लिए कितना आता है। चलिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें देख सकते हैं दोस्तों बेसिक जो है आपको यहाँ पे सत्ताईस हज़ार मिल रहा है, सत्ताईस हज़ार तीन सौ अंठा अंठानवे रुपया मिला है बेसिक। दोस्तों इसका बेसिक कम है, लेकिन इसका जो है अलाउंसेस के बारे में अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों देख सकते हैं डियर अलाउंसेस इसमें मिला है ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स परसेंट यहाँ पे जो है डियर अलाउंसेस मिलता है जो कि नौ हज़ार के आसपास हो जाता है। उसके बाद दोस्तों पर्क भी अगर हम बात करते हैं तो ट्वेंटी, थर्टी फोर परसेंट मिला है, जो कि देख सकते हैं सात हज़ार दो सौ साठ रुपया है। उसके बाद नाइट शिफ्ट में अगर आप काम किए हैं तो नाइट शिफ्ट जो है नब्बे रुपया के हिसाब से मिलता है, इसमें देख सकते हैं आठ सौ दस रुपया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इंसेंटिव कुछ बारह रुपया के आधार पे आपका मंथली इंसेंटिव फिक्स किया गया है, और अगर आप रिवार्ड भी आपको यहाँ पे दो सौ नवासी रुपया का मिला है, और एक्स्ट्रा कुछ जो आपका जो है मतलब पेमेंट होता है, ये भी आपको एक्स्ट्रा वेजेज भी मतलब यहाँ पे दिया गया है। इंसेंटिव, कुछ इंसेंटिव भी जो आपको मिला है ये टोटल यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो बेसिक के अलावा ये सब जो है आपका यहाँ पे आपका जो है सैलरी में ऐड होते जाएगा। जो भी आप यहाँ पे इंटेंसिव लिए हैं, नाइट ड्यूटी किए हैं, जो भी चीज़ किए हैं वो यहाँ पे जुड़ता जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये तो हो गई कि आपका यहाँ पे जो है टोटल ये मिला है, ठीक है। अब दोस्तों इसमें कटता चार्ज क्या क्या है इसके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। इसमें दोस्तों देख सकते हैं सी पी एफ पी सी जो कि चार हज़ार चार सौ बत्तीस रुपया कटा है, वी पी एफ एक हज़ार रुपया कटा है, इससे ज़्यादा भी आप कटा सकते थे। उसके बाद एस सी बी सी एफ देख सकते हैं सात सौ उनचालीस रुपया कटा है, पी टी एक्स दो सौ रुपया कटा है, और रूम रेंट आपका देख सकते हैं दोस्तों बहुत कम रूम रेंट लगता है, फिफ्टी थ्री रुपया जो है एक मंथ का जो है यहाँ पे रूम रेंट लगता है। उसके बाद देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे वाटर चार्जेज यानी कि पानी का जो आपको सप्लायर आ रहा है उसका पचास रुपया कट रहा है। और दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी अगर बिजली बिल आप यूज कर रहे हैं तो छः सौ चौरानवे रुपया आपका जो है यहाँ पे कट रहा है। और दोस्तों ई ई एफ बी एस भी जो है ये सारी कटौती है जो कि सौ रुपया के हिसाब से किया गया है। तो दोस्तों ये आपके सैलरी के कटौती है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पे टोटल ग्रॉस राशि का, तो टोटल इनका चौवालीस हज़ार, चौवालीस हज़ार दो सौ उनासी रुपया पड़ता है, ठीक है। जिसमें से आप देख सकते हैं दोस्तों ये सब, ये सब जो है ऐड होके यहाँ पे टोटल चौवालीस हज़ार पूरा है। और दोस्तों अगर हम इसमें से चौवालीस हज़ार में से अगर हम यहाँ पे बात करते हैं सात टोटल इसका हो जाता है, देख सकते हैं दोस्तों जो इसको वेतन मिलेगा सैंतालीस हज़ार तीन सौ बिरासी रुपया, लेकिन उसका टैक्स जो ये सब जो टैक्स कट जाएगा ये सब टोटल सैंतालीस हज़ार के आसपास हुआ, ठीक। और ये अगर टैक्स यहाँ पे कट जा रहा है तो ये टैक्स अगर यहाँ पे कट जा रहा है तो ये टैक्स को काट के टोटल जो है आपका यहाँ पे चालीस हज़ार एक सौ चौदह रुपया इन हैंड में मिलता है। दोस्तों इसमें दो चार सौ रुपया का जो है यहाँ पे आगे पीछे होते रहता है मंथली के हिसाब से, तो वो भी यहाँ पे जो है ऐड होता है। तो दोस्तों इन हैंड आपको चौवाल चालीस हज़ार एक सौ चौदह रुपया मिलेगा। और दोस्तों इसके अलावे जो है आपका यहाँ पे सैलरी इंक्रीमेंट भी होता है, ये बात का भी ध्यान रखिएगा। अगर हम बात करते हैं अप्रोक्स टेन परसेंट आपका सैलरी इंक्रीमेंट भी होता है, ठीक है। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण जानकारी थी, जो भी कैंडिडेट जिनका यहाँ पे ऑपरेटर कम टेक्नीशियन हुआ है उनके लिए जो है ये महत्वपूर्ण अपडेट थी। और जो भी कैंडिडेट तैयारी कर रहा है वो भी अच्छे से तैयार कीजिए। दोस्तों इनका बेसिक तो कम है लेकिन इसमें अलाउंसेस भी है, तो ये भी बात आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। टोटल आपका जो है आपका टू ईयर का ट्रेनिंग पीरियड होता है। टू ईयर का ट्रेनिंग पीरियड में दोस्तों आपको यहाँ पे मिलेगा पंद्रह हज़ार के आसपास आपको पेमेंट मिलता है दो दो साल का ट्रेनिंग करने के बाद, और उसके बाद आप जब पोस्टिंग हो जाते हैं तब इतना मिलेगा, ठीक है। इससे पहले आपको पंद्रह हज़ार पे जो है दो साल के लिए काम करना पड़ेगा। दोस्तों एक तरह से मैं मानता हूँ कि इसका सैलरी तो बहुत कम ही है, दो साल का भी इंतज़ार किया जा रहा है, लेकिन दोस्तों एक तरह से बात कीजिए तो ये जेई का पोस्ट नहीं है, ये डिप्लोमा वालों का जेई का पोस्ट नहीं है। ये देख सकते हैं ऑपरेटर कम टेक्नीशियन, तो टेक्नीशियन को इतना मिल रहा है, ये सफिशिएंट है, ये भी आप थोड़ा ध्यान में रखिएगा। तो होप करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आएगी, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और कोई भी क्वेरी रहती है आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं अविलंब रिप्लाई दूंगा। धन्यवाद।